किसी भी देश परदेश या स्थाने स्तर पर विकास गाथा में और विशेशकर ग्रामिन अर्थवेवस्ता में महिलाओं की भूमी का अति महत्वपुन होती है करोना हालत के चलते वर्तमान समय में इस दिशा में आगे बढ़ने के लिए मुल्यांकन और समय रहते सही कारिय योचना सुझाने और बनाने के साथ ही चमीनी स्तर तक पहुचाना महत्वपुन बाद है आपको बता दे के 36 गड़ के नरायनपूर जीले के ग्राम गद बेंगाल की साई समुहु द्वारा बेसन का लड़ू चावल का लड़ू इमली का अचार और ब्रह बेडा की मा गायतरी समुहु के द्वारा इमली कैंटी बनाया जा रहा है इनके द्वारा बनाई जा रही सभी चीजे नरायनपूर मुख्याले स्थीत अबू जह माट बिहान माट सोनपूर रोड में उपलब्द करवाया जाएगा वहां से आम जंता के लिए विक्रेहितु उपलब्द रहेगी पडोसी जीलो के और राज्य के अन्य जीलो के साथ ही स्थानय स्तर पर इन सभी चीजों की अच्छी खासी मांग रहती है लोगडाउन की चलते स्थानय जीला पंचायत विशेश कर आर्थिक तोर पर इनकी काफी मदद कर रहा है महिलाओं की व्यापक भागीदारी से ही हम तेजी से विकास कर सकते हैं नारी की सिति सुधारे बिना संसार का कल्यान नहीं हो सकता किसी पक्षी के लिए एक पंक से उन्ना संभव नहीं है यह हम सभी जानते हैं और मानते हैं कि हम महिलाओं की और बागीदारी से ही प्रगती कर सकते हैं नरायनपूर में विभिन विभागों की विभागी योजनाओं में इनके अलग-अलग कार्यू का पातरता के हिसाब से पशिक्षन दिया जाता है ताकि वे आत्म निर्भर बन सके इनमें सिलाई कड़ाई से लेकर अचार पापड आधी सिकाया जाता है नरायनपूर से सवाधाता गेंदलान मरकान की रिपोर्ट वेडिन, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गादन अजे बीडी बैंक्वेट एंटर्प्राइब